आज Tomato Soup बनाएँगे, ऐसे बनाएँगे कि बहुत जल्दी बन जाएगा। स्वाद में आपको बहुत अच्छा लगेगा, बाजार के किसी भी सूप से ज़्यादा अच्छा। नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। तो बनाना शुरू करते हैं। ये चार टमाटर वज़न में लगभग 400 ग्राम। तो इनका ऊपर का ये हेड पार्ट हटा देंगे और बाकी हम इन्हें एकदम मोटा-मोटा काट लेंगे। इसे बहुत बारीक करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सूप के लिए टमाटर आप हाइब्रिड भी ले सकते हैं और देसी टमाटर भी ले सकते हैं, लेकिन ये थोड़े फर्म होने चाहिए। और ये आधा इंच अदरक का टुकड़ा बिल्कुल थोड़ा सा है, इसको भी दो तीन टुकड़ों में काट देते हैं। इन्हें हम उबाल रहे हैं कुकर में ताकि ये जल्दी से उबल जाए। आधा कप पानी डाल दिया और आधा छोटी चम्मच नमक। ये एक चौथाई छोटी चम्मच क्रश्ड काली मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं या छः सात साबुत काली मिर्च ले लीजिए। ये छोटे साइज का आधा चुकंदर छील कर छोटा-छोटा काट कर ले लिया है, इसे डाल दीजिए। इससे सूप में कलर बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट भी एनहेंस होगा। कुकर को बंद कर देते हैं, फ्लेम ऑन, और इन्हें एक सीटी आने तक कुक होने दीजिए। इसके बाद फ्लेम को धीमा कीजिए और धीमी फ्लेम पर दो मिनट और कुक कर लीजिए। इसके बाद फ्लेम बंद और कुकर को ठंडा होने दीजिए। मुझे कमेंट में अक्सर फीडबैक मिलता है कि उनका सूप अच्छा नहीं बनता, तो इसका कारण है कि आप सूप को किस बर्तन में बना रहे हैं। आप इसे अल्युमिनियम के बर्तन में बिल्कुल मत बनाइए। आप कुकर में बनाएं या सादा बर्तन में बनाएं, लेकिन वो स्टील का हो या हार्ड एनोडाइज्ड हो। कुकर में सूप बना रहे हैं तो एक सीटी आने के बाद दो मिनट कुक कर लीजिए, और सादा भगोनी में बना रहे हैं तो उबाल आने के बाद दस बारह मिनट तक कुक कर लीजिए। टमाटर को सॉफ्ट होने तक कुक करना है। तो बर्तन कोई भी ले, लेकिन अल्युमिनियम का बिल्कुल नहीं लेना है। कुकर में सीटी आ गई है, फ्लेम को धीमा कर देते हैं और धीमी फ्लेम पर इन्हें दो मिनट और कुक करते हैं। दो मिनट के बाद फ्लेम बंद कर देते हैं और कुकर को ठंडा होने देते हैं। कुकर ठंडा हो गया, इसे खोल लेते हैं और ये देखिए सारी चीज़ें उबल कर तैयार हो गई हैं। इन टमाटर्स को हम डालते हैं छलनी में, तो जो इनका जूस है वो तो नीचे निकल जाएगा और ये टमाटर जल्दी से ठंडे हो जाएंगे। और ये टमाटर रखते हैं इधर प्लेट में और थोड़ा सा इन्हें खोल देते हैं ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाएं। आप गरम-गरम टमाटर कभी मत पीसिए, भाप बनेगी, ढक्कन खुल जाएगा और टमाटर सारे फैल जाएंगे। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, इसे डालते हैं जार में।
इसमें चौथाई कप पानी डाल देते हैं तो ये थोड़ा सा और ठंडा हो जाएगा। ये आधा छोटी चम्मच भुना जीरा पाउडर, इसे इसके साथ में ही पीस लेते हैं। और ये देखिए, एकदम बारीक पीस कर तैयार कर लिया। ये जूस जो पहले छान कर निकाला था, इसे भी हम इसी में मिला दे रहे हैं ताकि ये अच्छे से छन जाएगा। अब इसे छान लेते हैं। और ये देखिए, छलनी में कुछ खास नहीं बचा है, बिल्कुल थोड़े से फाइबर है, इन्हें हम हटा देंगे। बहुत ज़्यादा इसको दबाकर नहीं निकालेंगे। नीचे जो पल्प आ गया है वो सब हम हटा लेंगे छलनी से। अब इसे गैस पर रखते हैं और कुक करते हैं। फ्लेम ऑन और कंसिस्टेंसी देखते हैं। काफ़ी गाढ़ा लग रहा है। देखिए सिर्फ टमाटर ही है अभी तो, हमने इसमें कुछ नहीं डाला है। और पानी बचा हुआ डाल देती हूँ मैं। तो अभी तक टोटल डेढ़ कप पानी डाला है। ये 250 ml का कप है, डेढ़ कप पानी मैंने डाल दिया है। आधा कप टमाटर उबलने में डाला और बाकी एक कप टमाटर पीसने में और बचा हुआ ये आधा कप पानी और, यानी दो कप पानी का यूज़ कर लिया हमने। और कंसिस्टेंसी देखिए, अगर आप ऐसा ही पतला सूप पीना चाहते हैं तो इसमें आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप बॉईल करने रख देते हैं और इसमें हम डाल रहे हैं आधा छोटी चम्मच काला नमक। पहले आधा छोटी चम्मच हमने सादा नमक डाला था, आप यहाँ पे सादा नमक भी डाल सकते हैं अगर काला नमक पसंद ना हो, लेकिन इससे टेस्ट बहुत एनहेंस होता है, अच्छा लगता है ये। इसे थिक करने के लिए डाल रहे हैं एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और इसे घोल लेंगे। एकदम स्मूथ घोल बना लीजिए, गांठें ना रहें। और कॉर्नफ्लोर से ही इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और थिकनेस आएगी। देखिए बिल्कुल स्मूथ घोल बन गया। सूप में उबाल आ रहा है। अब इसे थोड़ा-थोड़ा डालिए, चलाते जाइए डालते समय, ताकि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना पड़े। और तब तक चलाते रहिए जब तक इसमें दोबारा फिर से उबाल नहीं आ जाए। ये देखिए फिर से उबाल आ गया इसमें। अब इसे धीमी गैस पर चार मिनट इसी तरीके से उबलने दीजिए। बीच बीच में थोड़ा थोड़ा चला दीजिए। एक या डेढ़ छोटी चम्मच चीनी, ये आप अपने स्वाद के हिसाब से जितना आप मीठा पसंद करें उतना डाल दीजिए। और ये एक छोटी चम्मच बटर। बटर आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं, आप नहीं चाहते तो मत डालिए। इसे चार मिनट धीमी गैस पर उबाल लिया और ये सूप बनकर तैयार है। कलर देखिए और कंसिस्टेंसी दोनों बहुत अच्छे हैं। कलर के लिए थोड़ा सा चुकंदर डाल दिया था। सूप में कलर लाने के लिए अलग से फूड कलर मत डालिए। कलर खाने से जितना बचे उतना अच्छा है। अब इसे सर्व करते हैं।
ये हमने थोड़ी सी मलाई को फैट कर ले लिया, इसके ऊपर गार्निश कर देते हैं। क्रीम से भी इस तरीके से गार्निश कर सकते हैं और आप चाहें तो थोड़ा सा बटर भी डाल सकते हैं। और आप इसके ऊपर कुछ भी नहीं डालें तो भी सूप बहुत टेस्टी बना है। ये Tomato Soup तैयार हो गया। और ये हमने एक ब्रेड का टोस्ट बनाकर छोटे छोटे क्रूटन्स काट लिए हैं, तो ये भी डालकर आप सर्व कर सकते हैं। गर्मा गर्म Tomato Soup सर्व करने के लिए तैयार है। इतना सूप परिवार के तीन चार सदस्यों को परोसा जा सकता है। इसे बनाने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन कॉर्नफ्लोर को जब घोल कर डाल रहे हैं तो सूप को आप लगातार चलाते रहें ताकि उसमें गांठें ना बने। आप बहुत अच्छा Tomato Soup बनाकर तैयार करेंगे। तो आप इसे ज़रूर बनाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मुझे बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है। अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ तुरंत कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।